नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की जीरो ग्रेन टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है जीरो ग्रेन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और जीरो ग्रेन टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे की जीरो ग्रेन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में जीरो ग्रेन टैबल ज्यादा तर सिर के एक हिस्से में होता है, लेकिन माईग्रेन का दर्द पुरे सिर में भी हो सकता है, इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में माईग्रेन का दर्द होने पर सिर्दर्द होने के साथ साथ उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना आदी लक्षन भी हो सकते हैं, इ Zero Grain Tablet के अंदर salt composition flunarigin होता है. Zero Grain Tablet 5 mg वर 10 mg की strength में available है. दोस्तों, खृपया वीडियो को लाइक करना नग भूलें. अब हम discuss करेंगे की Zero Grain Tablet को कैसे लेना recommended होता है. Zero Grain Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है. और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. Zero Grain Tablet को शाम के समय लेना recommended होता है. आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को Dr. Zero Grain 5 mg टैबलेट या Zero Grain 10 mg टैबलेट को दिन में एक बार और शाम के समय लेने की सलाह देते है. लेकिन Zero Grain टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको Zero Grain टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए. और डॉक्टर की सलाह के बिना Zero Grain टैबलेट को नहीं लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे की Zero Grain टैबलेट की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं. वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Zero Grain टैबलेट की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ परसंट व्यक्तियों में Zero Grain टैबलेट की वजह से कुछ सामानने Side Effects हो सकते हैं. जैसे नींद अधिक आना, शरीर का वजन ज्यादा होना, शरीर में ठकान होना, धूख का बढ़ना, कप्स, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में बेचैनी की समस्या हो सकती हैं. इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में Zero Grain टैबलेट की वजह से मुझ में सूखापन, त्वचा पर रहशे, सिर्छ चक्राना और नींद ना आने की समस्या हो सकती हैं. अगर आपको Zero Grain टैबलेट को लेने के बाद कोई भी असामानने लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे की Zero Grain टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. और किन कंडिशन्स में Zero Grain टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है. डिप्रेशन होने पर और पारकिंसन्स डिजीस होने पर Zero Grain टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्चता होती है क्योंकि जीरो ग्रेन टैबलेट की वजह से कुछ व्यक्तियों को नींद ज्यादा आने की समस्या हो सकती है जीरो ग्रेन टैबलेट केवल माईग्रेन के अटैक को होने से रोकती है जीरो ग्रेन टैबलेट माईग्रेन की वजह से हुए सिर्दर्द को ठीक नहीं करती है इसलिए जीरो ग्रेन टैबलेट को माईग्रेन की वजह से हुए सिर्दर्द को ठीक करने के लिए नहीं लेना चा Zero Grain Tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी पताना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या Pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं Zero Grain Tablet को ले सकती है या नहीं प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए जीरो ग्रेन टैबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है। इसलिए pregnant महिलाऊ और स्तनपान करा रही महिलाऊ को Zero Grain टेबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद, अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका जीरो ग्रेन टैबलेट से समबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं